दोस्तों 19 के दशक में BOLLYWOOD में एक से बढ़कर एक स्टार आए, जिन्होंने अपनी शानदार अदायगी से दर्शकों के दिलों में विशेष जगह बनाई। आज हम आपको 90s के दशक के एक ऐसे एक्टर के बारे में बताने जा रहे हैं, जिन्होंने अपने कॉमिक टाइमिंग से गोविंदा जैसे बड़े स्टार्स को टक्कर दे दी, लेकिन समय के अनुरूप अपने आप को ढाल न पाने के कारण वे इंडस्ट्री से गायब हो गए। हम जिस एक्टर के बारे में बताने जा रहे हैं, उनका नाम हरीश कुमार है। हरीश ने साल उन्नीस सौ इक्यावन में करिश्मा कपूर की प्रेम कैदी फ़िल्म से अपने करियर की शुरुआत की। 90 के दशक में हरीश हिंदी फ़िल्मों के जाने माने स्टार रह चुके हैं। गोविंदा के साथ उनकी जुगलबंदी देखते ही बनती थी। हरीश ने हिंदी के साथ साथ तमिल, मलयाली और कन्नड़ फ़िल्मों में भी काम किया है। हरीश कुमार ने 15 साल की उम्र में बतौर लीड एक्टर काम किया। उनकी पहली फ़िल्म डेजी जो मलयाली भाषा में बनी थी। नब्बे के दशक में अपनी एक्टिंग और ऑडियंस को एंटरटेनमेंट करने वाला एक्टर 2001 में आई इंतकाम के बाद पर्दे से लगभग गायब हो गया। Govinda star film not yet 14 से उन्होंने वापसी की कोशिश की, लेकिन फ़िल्म फ्लॉप रही। आखिर बार वे साल 2012 की सुपर फ्लॉप फ़िल्म चार दिन की चांदनी में दिखाई दिए थे। वेल दोस्तों, अगर हम हरीश कुमार के आज की बात करें तो ये आज गोवा में अपनी एक अच्छी और हेल्दी लाइफ जी रहे हैं। वेल दोस्तों, अगर आप भी हरीश कुमार के बड़े वाले फ़ैन हैं तो इनके किसी भी मूवी का एक नाम हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। साथ ही वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। बाय बाय, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।